हेलो दोस्तो वेलकम टू माई चैनल दोस्तो आज की वीडियो में बात करने वाले है हाउ टू कैंसल ओटो रिन्यूवल ऑन अल्ट बाला जी दोस्तो कई बार ऐसा होता है कि आप ना चाहते हुए भी सब्सक्रिप्शन आपको लेना पड़ता है आपका सब्सक्रिप्शन आटो रिन्यूवल पर हो जाता है अगर आपको नहीं भी चाहिए होता तो भी आटोमेटिकली वो आटो रिन्यूवल हो जाता है तो इसे कैंसल करने का क्या प्रोसेस है और कैसे करना है आज की इस वीडियो में यही आपको बताने वाला हूँ तो दोस्तों वीडियो आपको एंट टक देखना है और अगर आप चैनल पे नीव हो तो सब्सक्राइब करके बैल आइकॉन जरूर दबाएए ताकि ऐसी helpful वीडियो सबसे पहले आप देख सको काफी लोगों कोई प्रॉब्लम हारी और काफी लोगों ने डियम किया है तो उन लोगों की रिक्वेस्ट पे ये वीडियो में आपके लिए लेकर आगया हूँ तो सबसे पहले आपको अपने मुबाइल में अल्ट बालाजी ओपन कर लेना है अगर आपके पास एप है तो भी चलेगा यहा फिर आपको Google Chrome करना है यहाँ अब बहते आपको MARC करना है उसके पार आपको ऐसा क्लिक करना है जब क्लिक करोगे बहुत गुझे तो आपको इस scroll down करना है और connect पे click करना है यहाँ पे third number पे जो connect है उस पे आपको click करना है उसके बाद आपको यहाँ पे contact us को option दिख रहा है तो contact us पे click करना है उसके बाद आपको लिख के आ रहा है टैप टू सिलेक्ट आ क्वेरी टाइप तो आपको यह घर करने इदर है नही आप्शन तो आदर पर क्लिक करना है उसके बाद आपसे पूछ रहा है entering your email ID तो आपको अपनी email ID है जो register email ID हो आपको यहां पर डाल देना है जैसे यहां पर मैंने लिखा है दोस्तों सिर्फ वैसा ही आपको copy करके लिख देना है जैसे मैंने यहां पर बताए है Please cancel my auto renewal इतना अपको लिखके यहां पर submit कर देना है उसके वाद आपको पूछ रहा है अगर आपको screenshot address करना है तो ठीक है वरना आपको Submit पे क्लिक कर देना है उसके लिए आपको यहां पे लिक्के आ रहे है और Query has been submitted successfully तो दोस्तों इसी तरीके से आपको अपना Query submit करना है जब आप submit कर दोगे तो 24 गंटे के अंदर जो आपका auto renewal जो है हो रहा है वो cancel हो जाएगा इसी तरीके से उमीद करता हूँ आपको समझ में आ गया और एक बार आपको अपना payment mode जाके check कर लेना है अगर वो on रहेगा तो आपको off कर देना है दोस्तों वीडियो अगर आपको